My Mister Unpredictable episode 12 interview का समय होते ही इंटरव्यू के कैंडिडेट्स यानी सिर्फ जिन्होंने टेस्ट पास किया था वो धीरे धीरे कंपनी में एंटर होने लग जाते हैं और सबके आते ही रिसेप्शन पर बैठी हुई एक 24 साल की लड़की उन्हें बताती है कि इंटरव्यू सीईओ ऑफिस में ही होगा और इतना बोलकर वो उन्हें सीईओ ऑफिस का रास्ता बता देती है। सीईओ ऑफिस के बाहर सभी कैंडिडेट्स के बैठने का इंतजाम किया हुआ था और उन्हें मैनेज करने का काम कंपनी के ही एक फीमेल और मेल एम्प्लॉई कर रहे थे। सीईओ ऑफिस कंपनी के टॉप फ्लोर पर था, इसलिए सभी 20 में से 19 कैंडिडेट्स लिफ्ट में चले जाते हैं और टॉप फ्लोर पर पहुंचते ही लिफ्ट से बाहर निकल जाते हैं। कैंडिडेट्स को बाहर निकलते हुए देख मेल एम्प्लॉई राघव और फीमेल एम्प्लॉय पूजा उनका वेलकम करती है और दी गई लिस्ट के अकॉर्डिंग उनका बायोडाटा मैच करने लगती है। इस बार 20 कैंडिडेट्स में 13 लड़कियां और सात ही लड़के थे, जिनमें से एक लड़का अभी तक नहीं आया था और सबकी डिटेल्स को चेक करके उन्हें वही चेयर पर बिठा दिया जाता है। उनको बिठाकर पूजा और राघव एक साइड चले जाते हैं और आखिरी कैंडिडेट की वेट करने लगते हैं क्योंकि अभी इंटरव्यू शुरू होने में पंद्रह मिनट बाकी थे। साइड में जाते हुए राघव पूजा से कहता है, देखो पूजा, इन लड़कों को देखो कितना सचस्वर कराए हैं, जैसे इंटरव्यू के बाद इन्होंने कही कि शादी में घोड़ी चढ़ना हो और इन लड़कियों को देखो कितने अच्छे और फॉर्मल ड्रेस होकर आई हैं। और इतना बोलकर वो अपना मुंह बना लेता है। राघव की बात को सुनकर पूजा हंसने लग जाती है और कहती है, तुम भी कैसी बातें करते हो, इस इंटरव्यू में लड़के ही तो अच्छे से तैयार होकर आएंगे ना कि लड़कियां, क्योंकि लड़कों को अपनी नई सीईओ पर इंप्रेशन भी तो जमाना है। पूजा की बात को सुनकर राघव बस सर हिला देता है और आगे कहता है, वैसे तुम्हें क्या लगता है ये अपनी नई सीईओ कैसी है, मतलब तुम्हें क्या लगता है क्या ये बिजनेस संभाल पाएंगी और या फिर बिना किसी काबिलियत के अपनी फैमिली के दम पर सीईओ बन गई है। राघव की बात को सुनकर पूजा कहती है, मुझे तो लगता है ये नई सीईओ अपने पहले वाले ठरकी सीईओ से बेहतर ही होंगी, क्योंकि यार क्या तुमने वो इंटरव्यू टेस्ट नहीं देखा, उसमें किस लेवल के क्वेश्चंस थे, और मुझे पता लगा है कि वो क्वेश्चन हमारी नई सीईओ ने ही लिखे थे।
पूजा की बात सुनकर राघव जवाब देता है, हाँ वैसे तुमने बात तो सही कही है, वो क्वेश्चन सच में बहुत टफ थे, मैं तो पहले तीन क्वेश्चंस में ही बहुत टाइम लगा दिया था। और फिर वो कुछ सोचते हुए बोलता है, अरे यार अब ये आखिरी लड़का, क्या नाम है, हाँ ऋषभ वर्मा कब आएगा पक्का? अरे यार वो तो लड़कियों से भी ज्यादा समय ले रहा है यार, इतना भी कितना तैयार होकर आना था जो इतना टाइम लगा रहे हैं। आखिरी बात को बोलते समय उसे थोड़ी जलन भी हो रही थी जिसका एहसास पूजा को हो गया था। और वो राघव को चिढ़ाने वाले लहजे में हंसते हुए कहती हैं, क्यों तुम्हें मौका नहीं मिला सजने का, इसलिए तुम्हें जलन हो रही है क्या? पूजा की बात को सुनकर राघव झेंप जाता है और कहता है, क्या यार अब तुम भी मेरी टांग खींच लो। उसकी बात को सुनकर पूजा और भी ज्यादा हंसने लगती है। थोड़ी देर बाद यानी लगभग पाँच मिनट बाद टॉप फ्लोर के लिफ्ट का दरवाजा खुलता है और उसमें से लगभग 26 साल का लड़का बाहर निकलता है, जिसने एक बहुत ही नॉर्मल सी ब्लैक पैंट और थोड़ी लूज व्हाइट शर्ट, आंखों में नजरों वाला चश्मा और बाल बिल्कुल तेल से नीचे को बिठाए हुए थे। और ऐसे लड़के को बाहर निकलते देख राघव का मुंह थोड़ा शौक से खुल जाता है और साथ में खड़ी पूजा से कहता है, अरे ये ऐसे इतना नॉर्मल कैसे तैयार होकर आ गया, क्या इसे पता नहीं कि इंटरव्यू लेने वाला कोई 45 साल का आदमी नहीं बल्कि एक खूबसूरत लड़की है? अरे यार देखो इसको, ये कैसे। राघव का सवाल सुनकर पूजा उसको अजीब निगाहों से घूरती हुई कहती है, अरे तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है यार, लड़का अच्छे से तैयार होकर आए तब तुम्हें प्रॉब्लम और ना होकर आए तब प्रॉब्लम। पूजा की बात को सुनकर राघव थोड़े खुले लहजे में बडबडता है, अरे मेरे कहने का तो ये मतलब था कि कोई इस गोल्डन चांस को कैसे मिस कर सकता है।
उसके बड़बड़ाने को सुनकर पूजा अपने सरना में हिलती है और अपने मन में सोचती है, इसका का कुछ नहीं हो सकता, और इतना बोलकर वो उस लड़के की तरफ़ बढ़ जाती है और उससे उसका बायोडाटा मांगती है, जिसे वो लड़का थोड़ा नर्वस होकर देता है, जिसे पूजा भी नोटिस कर लेती है और उससे मुस्कुराते हुए उस पर उस लड़के का नाम पढ़ते हुए कहती है, ऋषभ, तुम बिल्कुल भी नर्वस मत हो और अंदर जाकर बिल्कुल रिलैक्स होकर इंटरव्यू देना। पूजा की बात को सुनकर ऋषभ थोड़ा नॉर्मल होते हुए कहता है, thanks ma'am, और इतना बोलकर वो हल्के से स्माइल कर देता है और आगे बढ़कर अपनी सीट पर बैठ जाता है। आखिरी कैंडिडेट के आते ही पूजा सीईओ के केबिन में जाती है और कैंडिडेट्स की लिस्ट राधिका को नर्वसली दे देती है। थोड़ी देर बाद पूजा बाहर आती है और रागिनी नाम की लड़की को सबसे पहले अंदर बुलाती है। आज के एपिसोड में इतना ही। आगे के एपिसोड के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने हमारे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो वो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं।